तो नमस्कार दोस्तों कारवनी में आपका फिर से स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पर हर चीज कार से जुड़ी मिलती है और आज हम बात करेंगे टाटा कर्व के बारे में टाटा मोर्टर्स ने ये तो तैक कर दिया कि वो सी एसुवी सेगमेंट में दमाल मचा ही देंगे तो चलिए शुरू करते बिना कुछ सोच समझे तो सबसे पहले डिजाइन की बात कर दें टाटा कर्व अपने का पैसुवी डिजाइन के साथ मार्केट में पूरा आग लग र दिमाग गुमा देगा तो इसकी बारे में आपका क्या कहना है तो वो कमेंट सेक्शन में जरूर बता की जाना अब इंटियर की बात कर लेते हैं टाटा कर्व के अंदर एक सिंपल और प्रैक्टिकल डिजाइन है एक फ्लोटिंग इन्फोटेन्मेंट सिस्टम सेंटर सेंट के बारे में तो दोस्तों बॉनेट के नीचे कर्व इलेक्ट्रिक और इंटरनल कंबस्टन इंजिन दोनों पावर ट्रेन के साथ आता है इलेक्ट्रिक वर्जन में आपको मिलने वाला है 50kWh या 60kWh का बैटरी पैक और इसकी रेंज की बात करते हैं तो वह 400 किलोमेटर तक की रहने वाली है आई सी वेरियंट में कंफर्म 1.5 लिटर टर्बो पैट्रोल इंजिन मिलने वाला है जो देती है 167 होर्सपावर और 280 न्यूटन मेटर स्टर्ग और ट्रांस्मिशन आप्शन में मैं मैनवल और ड्यूल क्लच ऑटोमेटिक गियर बॉक्स और मेरे प्यारे दो करेंगे इसको असली रोड पर कैसे पर्फोर्म करती है तो आप भी देखोगा न मेरी तरह तो हाँ दोस्तो जरूर देखना तो फाइनली इसके प्राइज वगर की बात कर लेते हैं टाटर ने सोचा कि मार्केट में अपनी जगह बनाने के लिए इसके प्राइज का फिक्स ह तो दोस्तो ये ओन रोड इनकी कीमत है मुंबाई में तो ये रही सी एसवी सेगमेंट के एक जलक जो लाएगी अपने साथ इस्टाइल और पर्फोर्मेंस अगर आप भी उतनी एक्स्टाइट है जितने हम तो लाइक करना मत बोलिए कारवानी को सस्क्राइब कीजिए और ये हमारे साथ क्योंकि ये कर्व है वो जो गेम चेंज करने वाली है अब मिलेंगे आपसे अगली बार तब तक के लिए सेफ ड्राइव और कार्स में पैशन बनाए रखे